गुड मॉर्निंग, राधे राधे। हम चल पड़े अपनी मंजिल की तरफ, यानी कि घूमने के लिए जंगल में, जो मैंने आपको काफ़ी बार अपनी वीडियो में दिखाया है। यहाँ पे हो रखी थी काफ़ी ठंड और मैं यही देख रखी थी बाहर का मौसम बड़ा ज़बरदस्त हो रखा था, एकदम ठंडी ठंडी हवा चल रही थी। सर सर मैं देख रही थी बाइक पे जाने वालों की हिम्मत है। और साथ ही हमने सुना जय श्री राम। फाइनली पहुंच गए हम जंगल की तरफ। कदम बढ़ाते हुए, कदम कदम बढ़ाए जा, खुशी के गीत गाए जा। ये देखो जंगल आ गया, मैंने आप सबको दिखाया। और जंगल में जाते के साथ हमें याद आ गई हमारी प्यारी चींटी, जिनके लिए हम लेके जाते हैं डेली बिस्किट। अब मैं आपको एक मैजिक भी दिखाऊंगी। यहाँ पे ये सारे मैंने जितने भी बिस्किट थे वो डाल चुकी हूँ और अब हम आगे चल पड़े हैं। आगे चलते चलते कदम बढ़ाते बढ़ाते मैं आपको दिखा रही हूँ एक सुनसान जंगल, जहाँ पे हमारे अलावा और कोई भी नहीं है, बिल्कुल सन्नाटा है रे भाई। और मैं वो रखी हूँ खुश। और साथ ही साथ मैंने बांध रखा है अपने टोपे की बद्धियाँ कि कहीं मुझे ठंड ना लग जाए, क्योंकि मुझे हल्का जुकाम लग रहा था अपने। और ये देखो प्यारे से मोर भागर, ये जहाँ पे मैंने अभी बिस्किट डाले थे ना, देखो वहाँ पे एक टुकड़ा भी नहीं है, वो बिस्किट के मेरे पैकेट पड़े हैं और बिल्कुल सब सपाचट कर जाते हैं, मोर खा जाते हैं और कौन खाएगा। चलो भाई अब चलते हैं घर की तरफ। और ऐसा नहीं है मैं इतनी जल्दी घूम ली थी, पाँच किलोमीटर की वॉक की थी मैंने। फाइनली हम आ गए काव्यांश को लेने, क्योंकि वो आया हुआ था अपनी मीना मौसी के घर पे। अब इसे लेके हम वापस जा रहे हैं घर की तरफ। और ये मेहनती औरत आ चुकी है घर पे। ये मैंने किए हैंड वॉश। हैंड वॉश करने के बाद जो मेरा हमेशा का रूटीन रहता है, सीधा किचन। चलो कदम कदम बढ़ाए जा, चलो महिलाओं कूच करते हैं अपनी मंजिल की तरफ, जहाँ की हम है रानी, यानी कि किचन। और पहुँच गए हम किचन के अंदर सबके लिए बनाने के लिए नाश्ता। अभी फ़िलहाल मिस्टर मलिक के लिए नाश्ता बन रहा है और उन, वो उनको खानी थी आमलेट। तो बस फिर क्या था, इस चक्कू का मैं चीर हरण कर दूंगी, cut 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 pieces में। तो चलिए भाई फाइनली मैंने यहाँ पे अंडे उबलने रखे थे काव्यांश के लिए और मैं ऊपर आ गई थी छत पे। मैंने देखो कितनी मेहनत की, कितना काम करती हूँ मैं, बेचारी महिला, देखा कितनी मेहनती, तब से लगी हुई हूँ मैं, लगी हुई हूँ, लगी हुई हूँ तब से। और इधर देखिए बड़ा सनशाइन सा, सूरज की थोड़ी सी रोशनी जो मुझे दिखी और मैं खुश हो गई कि चलो मेरे कपड़े तो सूख ही जाएंगे। और इधर मैंने उगाया था धनिया, जो आपको दिख रहा होगा, और मेरा धनिया काफ़ी सुंदर हो चुका है। आप बताइएगा कैसे लगा। बस फिर बारी आ गई थी नाश्ते के बाद लंच की। यहाँ पे मैं मिस्टर मलिक के लिए टिफ़िन पैक कर रही हूँ। यस, रोटी गुड़ सब्जी। बस फिर शाम का टाइम आ चुका था, बीच में मैं सो गई थी और अब मैं आ गई हूँ मंदिर में। आज है शनिवार, तो हम आए हैं शनिदेव की पूजा करने के लिए और साथ ही पितृ देवताओं की यानी कि पीपल की पूजा करने के लिए। पूजा करके माँ बेटे दोनों हम निकले वार्तालाप करते हुए और पहुंच गए यहाँ से काली माता मंदिर।
क्योंकि मैंने दान के लिए कुछ पैसे लिए थे जो मैं वहाँ उस मंदिर में दान करना भूल गई थी। तो इसीलिए मुझे लगा कि क्यों ना भाई दान तो दान होता है, किसी भी मंदिर में कर दो, भगवान के नाम के थे। तो इसीलिए हम काली माता मंदिर में आ गए हैं और यहाँ पे मैंने अपने वो जो पैसे जो भगवान के नाम के निकाले थे वो मैंने दान कर दिए और माता रानी का लिया आशीर्वाद ढेर सारा। और ये गंदे बच्चे ने भी ले लिया मेरे ने। बस, और सबसे बड़ी ट्रेजिडी ये देखो, मेरी छोटी सी बच्ची को लग गई चोट। आए, उसका नाक छिल गया था भाई, ये छोटा सा एक्सीडेंट हो गया काव्या के साथ और उसकी नोज़ पे ना बहुत सारी सी चोट लग गई थी और उसका काफ़ी ब्लड निकला। फिर मैंने उसे खुश करने के लिए पंखे पे लगाए बलून, जिससे वो हो गई थी बहुत हैप्पी क्योंकि वो रोए जा रही थी और मुझसे ये उसका रोना देखा नहीं जा रहा था। ठंड बहुत हो चुकी है, इसीलिए हमने लगा लिया हीटर। और बस क्या बताऊं आपको, मज़ा आ गया हीटर के आगे, गर्मा गर्म हीटर की सेक। चलिए अब सो जाते हैं और इस व्लॉग को करते हैं एंड। और गुड नाइट, अपना खूब सारा ख्याल रखिएगा। Bye bye.